तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PL CLASSES पे। तो आप सब लोग अब क्लास नाइन्थ में आ चुके हो और क्लास एट से नाइन्थ में जो सिलेबस है वो काफ़ी चेंज हो जाता है, काफ़ी टफ हो जाता है। तो आपको अपनी तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए। तो मैं आपके लिए लेके आया हूँ आपका फिजिक्स का चैप्टर motion. तो आज हम motion में कुछ पार्ट्स कवर करेंगे, इसके और भी पार्ट्स आएंगे। तो आप हमारी सीरीज़ के साथ जुड़े रहिए और अपनी तैयारी करते रहिए। आप इस वीडियो को देखिए, खुद से प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, इसके नोट्स बनाइए और एकदम बढ़िया से तैयारी कीजिए, ठीक है। तो आइए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे motion, ठीक है। आज हम motion पढ़ने वाले हैं। तो आप एक, अ, सीन देख रहे होगे यहाँ पर, जो कि मैंने एक पबजी से लिया। आप पबजी तो खेलते ही होगे। देखिए इसमें कार कैसे motion कर रही है। तो हमारी डेफिनेशन क्या है, इस डेफिनेशन को आप नोट कर सकते हैं। An object is said to be in motion when its position change with time, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट को हम motion कब कह सकते हैं कि वो motion में है कि नहीं, हमें तभी तो पता चलेगा जब वो अपनी पोजीशन में चेंज लाएगा। जैसे आप ये कार को देख रहे हो, ये कार अपनी पोजीशन में चेंज ला रही है, कभी ये राउंड घूम रही है, कभी सीधी, ठीक है। तो इसकी पोजीशन में चेंज आ रहा है, ठीक है। तो आपको मैं तो दिखाता हूँ, देखेंगे आप यहाँ पर कि जो इसकी पोजीशन है कार की, ये देखो चेंज हो रही है, कभी राउंड घूम रही है, कभी सीधी चल रही है। तो ये एक ऑब्जेक्ट के रेफरेंस पॉइंट में इसकी पोजीशन चेंज हो रही है। देखिए पहले यहाँ पर थी, अब ये राउंड घूमी, देखिए राउंड घूमी, अब सीधी चली, ठीक है। तो वही हमारी डेफिनेशन में भी लिखा है, an object is said to be in motion when its position change with time, ठीक है। ऑब्जेक्ट को हम motion में तब बोल सकते हैं जब उसकी पोजीशन चेंज होगी टाइम के अकॉर्डिंग। जैसे मान लीजिए आप 9 बजे कहीं एक पेड़ के नीचे खड़े थे, ठीक है, आप उसके 15 मिनट बाद किसी दूर के दूसरे पेड़ के नीचे खड़े हैं, तो ठीक है, तो आपकी पोजीशन चेंज हुई ना एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक, तो वही motion कहलाएगा कि आपने motion करा, जो आपको टाइम के अकॉर्डिंग आपने पोजीशन चेंज करी। तो I hope आप इस motion की डेफिनेशन को समझ गए होंगे। तो आगे देखते हैं आगे क्या है इस चैप्टर में। हम्म, अब है टाइप्स ऑफ motion, ठीक है। इन पे एकदम ध्यान देना और इनके बिल्कुल नोट्स बना के रखना, ठीक है। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में लिख लेना, पर अभी आपका फोकस सिर्फ स्क्रीन पे होना चाहिए। तो types of motion, types of motion में क्या है, सर्कुलर motion, लीनियर motion और ऑक्सीलेटरी motion और रोटेशनल motion, ठीक है। ये चार टाइप के motion है। आपको मैं इनका डिटेल्ड में नहीं पढ़ना इतना, पर आपको पता होना चाहिए कि motion किस किस टाइप के होते हैं, ठीक है। अब सर्कुलर motion आप समझ गए होंगे कि सर्कुलर motion क्या होता है। एक मिनट, जो हमारा सर्कुलर motion है, वन मिनट, हम्म, जो सर्कुलर motion है वो क्या है, जैसे ये देखिए यहाँ पे मैंने एग्जांपल भी दे रखा है एक वॉच से रिलेटेड, ठीक है, कि ये जो सुई है ये यहाँ से पूरा एक राउंड कवर करती है, ठीक है। जैसे ये सुई है यहाँ पर, ये एक मिनट की है, एक सेकंड्स की है, ये आवर की है, तो एक सुई को हम ले लेते हैं, तो ये पूरा एक राउंड बना के एक सर्कुलर motion कवर करती है, ठीक है। इसने अपनी पोजीशन यहाँ से यहाँ तक motion करा, ठीक है, इसने, तो ये सर्कुलर हो गई। जो motion सर्कुलर होता है वो सर्कुलर motion कहलाता है, ठीक है। अब लीनियर motion क्या है, आप लीनियर समझ ही गए, जो एकदम स्ट्रेट motion होता है। जैसे देखिए ये आदमी रनिंग कर रहा है, एकदम स्ट्रेट, एकदम सीधा motion, इसको हम रेक्टिन-, रेक्टिलिनियर motion भी कहते हैं, ठीक है। लीनियर motion, ठीक है, जो एकदम स्ट्रेट चले। तो उसमें देखो सर्कुलर motion में तो राउंड हो रहा था, पर लीनियर motion में एकदम स्ट्रेट जा रहे हैं, ठीक है। अब है ऑक्सीलेटरी motion. अब आपने देखा होगा एक वॉल क्लॉक होती है जिसके नीचे एक घंटा सा टंगा होता है जो ऐसे ऐसे करके हिलता रहता है। आप देख रहे हैं, ये इसको पीरियोडिक motion भी बोलते हैं इसको। ये देखिए आप, ये ऐसे घंटा यूँ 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 चल रहा है, ठीक है। तो यही हमारा जो होता है ऑक्सीलेटरी motion होता है। इसमें क्या होता है कि एक पाथ पे ही आगे पीछे आगे पीछे motion करता है। जरूरी नहीं कि यही हो, ऊपर नीचे ऊपर नीचे भी हो सकता है, ठीक है। जैसे हम किसी, अ, उसको जो होती है क्रेजी बॉल्स आती है, अगर हम उसको फर्श पे से गिराते हैं तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके गिरती रहती है। तो वही हमारा जो है ऑक्सीलेटरी motion होता है, मतलब एक पीरियोडिक motion कि एक टाइम के बाद उसकी वो उसी पोजीशन पे आएगा, पहले वो आगे जाती है फिर पीछे फिर आगे फिर पीछे फिर आगे फिर पीछे, ठीक है। तो आप इसको भी समझ गए होंगे। अब देखते हैं आगे क्या है हमारा। आगे है रोटेशनल motion. रोटेशनल क्या motion क्या होता है, जो अपनी ही जगह पे रोटेट करता है, ठीक है। मतलब साथ में उसका आगे भी बढ़ सकता है वो। रोटेशनल motion जैसे कि एक फुटबॉल, ठीक है। फुटबॉल क्या करती है, एक गोल गोल घूमती है, ठीक है। जैसे सर्कुलर और रोटेशनल में आपका डिफरेंस क्लियर कर देता हूँ। देखो सर्कुलर क्या है, जैसे मान लीजिए उसने यहाँ से स्टार्ट किया, यूँ राउंड बना के आया, यहीं पर ही ख़त्म कर दिया, तो ये तो हमारा हो गया सर्कुलर motion, ठीक है। अब रोटेशनल क्या है, वो घूम भी रही है और थोड़ा थोड़ा आगे भी बढ़ रही है, ठीक है, मतलब अपने ही एरिए पे घूम रही है, ठीक है। एक ये थ्री डी ऑब्जेक्ट लिए हो गया, ठीक है। जैसे फुटबॉल, बास्केटबॉल, क्रिकेट बॉल, ये जो रोटेट करती है इनको हम रोटेशनल motion बोलते हैं, ठीक है। I hope आप सारे टाइप समझ गए होंगे इसके। तो हमारे क्या थे, सर्कुलर motion, लीनियर motion और ऑक्सीलेटरी motion और रोटेशनल motion, ठीक है। ये हमारे चार टाइप के मोशंस थे जो I hope आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बस आपको इनको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, बस आपको याद होनी चाहिए कि कितने टाइप्स के motion होते हैं, सर्कुलर motion, लीनियर motion और ऑक्सीलेटरी motion और रोटेशनल motion, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब ये दो चीज़ें आपने नई होंगी आपके लिए, या फिर आपने एट्थ क्लास में भी शायद पढ़ी होंगी, मुझे तो नहीं लगता आपने पढ़ी होंगी आज तक ये स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी। इस पूरे चैप्टर को समझने से पहले आपको ये दो बातें पता होना बहुत ही ज़रूरी है। ये आपसे क्वेश्चन में बहुत, पेपर में बहुत पूछी जाएंगी और आपसे हर टीचर भी, कोई भी टीचर आपसे पूछ सकता है। जैसे आपसे पूछा कि आप motion चैप्टर में पढ़ लिया, आप बोलेंगे हाँ मैंने पढ़ लिया, तो बताओ स्केलर क्वांटिटी क्या है। सबसे पहला सवाल उसका यही होगा कि स्केलर क्वांटिटी क्या है और वेक्टर क्वांटिटी क्या है। तो ये जो दो हैं इनकी दोनों डेफिनेशंस आपको याद होनी चाहिए पहली बात तो, और आपको एक इनका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए कि आखिरकार ये होती क्या है। तो डेफिनेशन तो याद होनी चाहिए, क्योंकि नाइन टेंथ में आपका यही होता है कि आपको डेफिनेशन लिखना आना चाहिए, प्रैक्टिकल से काम नहीं चलेगा कि आपको एग्जाम्पल्स पता है इसके, तो डेफिनेशंस आप इसकी एकदम याद कर लेना। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको नोट कर लीजिए। अब मैं आपको समझाता हूँ ये है क्या।
अब स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी है आखिरकार है क्या, ठीक है। तो it is a physical quantity having own magnitude but no direction, ठीक है। हम स्केलर क्वांटिटी की बात कर रहे हैं इस वक्त। It is a physical quantity having own magnitude but no direction, ठीक है। इसके पास जो है फिजिकल क्वांटिटी तो होती है, पर इसके पास क्या डायरेक्शन नहीं होती है, जैसे डिस्टेंस और स्पीड। आप अभी तक इस बस इस डेफिनेशन को आप समझ गए, मैं समझे तो नहीं हो गया अभी, आपने इसको पढ़ लिया, नोट डाउन कर लीजिए, इसको आप याद कर लेना, ठीक है। अब वेक्टर क्वांटिटी क्या है, it is a physical quantity that require both magnitude and direction, ठीक है। ये है डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी। अब मैं इसको आपको एग्जाम्पल के साथ आपके दिमाग में बैठाता हूँ, ठीक है। इसके एग्जाम्पल है, एक मिनट नहीं है तो मैं आपको यहीं पर समझाता हूँ। अब देखिए स्केलर क्वांटिटी क्या है, हम्म, जैसे मान लीजिए अब डिस्टेंस है, डिस्टेंस की कभी आपने डायरेक्शन देखी है? मेरे कहने का मतलब आप समझ रहे हैं नहीं समझ रहे हैं, ठीक है। तो जैसे डिस्टेंस है, मान लीजिए मैं आपसे बोलता हूँ कि आपको 10 किलोमीटर दौड़ना है, ठीक है। आपसे ये तो मैं नहीं बोलूँगा कि आपको ईस्ट जाना है, वेस्ट जाना है या साउथ जाना है, वो कुछ नहीं। मैं आपसे कहूँगा 10 किलोमीटर दौड़ना है तो आप कहीं भी जाके दौड़ के आ जाएंगे। तो ये क्या हो गया, स्केलर क्वांटिटी। मैंने इसमें आपसे कोई डायरेक्शन की बात नहीं करी, जैसे डिस्टेंस हो गया। अब जाती है स्पीड, कि आप 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाइक चलाते हैं, ठीक है। तो आपसे मैंने ये नहीं बोला कि आप कहाँ चलाते हैं, किस डायरेक्शन में चलाते हैं। तो आपका क्या है, मैं इसमें आपसे डायरेक्शन की बात ही नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड का मतलब क्या होता है, वैल्यू। मैं आपसे वैल्यू बता रहा हूँ सिर्फ आपको कि 10 किलोमीटर दौड़ना है या आप जो बाइक को है वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रन करते हैं, ठीक है। तो ये है स्केलर क्वांटिटी। अब आती है वेक्टर क्वांटिटी। आप समझ गए होंगे वेक्टर क्वांटिटी क्या है, इसमें डायरेक्शन भी होगी, ठीक है। अब है डिस्प्लेसमेंट, खराब अभी तक समझ नहीं पाएंगे, वो मैं आपको आगे क्लियर करूंगा कि डिस्प्लेसमेंट आखिरकार होता क्या है। वेलोसिटी भी आप आगे पढ़ेंगे। तो जैसे मैं आपको एक बता देता हूँ कि डायरेक्शन, जैसे वेक्टर क्वांटिटी वो होती है जिसमें मैं आपसे डायरेक्शन की भी बात करूँ, ठीक है। जैसे मैं आपसे बोलता हूँ कि आप 10 किलोमीटर वेस्ट में दौड़िए, तो मैं आपसे डायरेक्शन भी बोल रहा हूँ ना, तो ये हो गई वेक्टर क्वांटिटी। जैसे वेलोसिटी होती है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, इसका फॉर्मूला होता है, आपको मैं आगे बताऊंगा, इसको और क्लियर करूंगा। तो वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अगर जहाँ पर डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों की बात हो तो वो हो जाएगी हमारी वेक्टर क्वांटिटी, और जहाँ पर खाली मैग्नीट्यूड की बात हो वो हो स्केलर क्वांटिटी। तो I hope आप इसको समझ गए होंगे। चलो मैं आपको एक बार और बता देता हूँ, क्लियर करता हूँ, क्योंकि ये आपके लिए बिल्कुल नई चीज़ है, आपको इसको अच्छे से दिमाग में ठान लेना है। तो जैसे मैं आपसे बोलता हूँ डिस्टेंस, ठीक है, मैंने आपको बोला डिस्टेंस 10 किलोमीटर, ठीक है। मैंने कोई डायरेक्शन की बात नहीं करी कि आपको कहाँ जा दौड़ना है, क्या करना है, कुछ नहीं, ठीक है। बस मैंने बोला 10 किलोमीटर। और जैसे वेट हो गया, आपका 20 किलो वेट है, इसमें कोई डायरेक्शन थोड़ी होती है कि 20 किलो वेट आपका वेस्ट में है, 20 किलो वेट आपका साउथ में, नहीं ना। बस एक खाली वैल्यू है आपकी कि आपका जो वेट है वो 20 किलो है, तो जो वेट भी है वो भी स्केलर क्वांटिटी का एग्जाम्पल है, ठीक है, वेट।
तो वेट भी स्केलर क्वांटिटी का एग्जाम्पल हो गया। अब होता है वेक्टर क्वांटिटी। वेक्टर क्वांटिटी में मैं आपसे डायरेक्शन बोलता हूँ, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, इनको, इनके जो डिटेल्ड है वो आप आगे समझेंगे तो वेक्टर क्वांटिटी आप अच्छे से और समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, इनमें मैं डायरेक्शन भी बोलता हूँ। जैसे बोलता हूँ मैं आपसे थर्टी किलोमीटर वेस्ट जाइए, तो ये क्या हो गया, वेक्टर क्वांटिटी। तो वेक्टर क्वांटिटी में सीधी सी बात है, आपको कोई भी आपसे कुछ पूछे तो आप सीधे से जवाब दे दो। स्केलर क्वांटिटी में सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है और वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, ठीक है। ये बात याद रखना, सिर्फ इसमें मैग्नीट्यूड होता है और इसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल आपको याद होना चाहिए। स्केलर क्वांटिटी का एग्जाम्पल क्या है, डिस्टेंस और स्पीड, और वेक्टर क्वांटिटी का एग्जाम्पल क्या है, डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आप आई होप आप इसको समझ गए होंगे। अब आता है डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब आप सोच में पड़ गए होंगे कि आखिरकार ये है क्या, उतनी देर से मैं इसकी बात कर रहा था, तो अब आखिरकार डिस्प्लेसमेंट आ ही गया। अब आप इसको इमेज देख रहे होंगे, आपके समझ में नहीं आ रहा होगा कि आखिरकार ये है क्या, और आप इस बैटमैन की तरह सोच में पड़ गए होंगे, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, ये आगे हो गया। ये जो बैटमैन दिख रहा है आपको, आप इसकी तरफ सोच में पड़ चुके होंगे कि आखिरकार ये इमेज में है क्या। तो डिस्टेंस, ठीक है। आप मान लीजिए ये जो साइकिल चला रहा है, इस बंदे को यहाँ से यहाँ पहुँचना था। एक मिनट मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। इस बंदे को यहाँ से यहाँ तक पहुँचना था, ठीक है। तो इसको यहाँ से यहाँ पहुँचना था, तो उसने रोड, इसको रास्ता नहीं पता था, तो ये यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ घूमते घूमते आखिरकार ये अपनी जो उसकी जहाँ पर इसको पहुँचना था वहाँ पर वह पहुँच गया। तो इसने कितनी डिस्टेंस कवर करी, ये यहाँ से यहाँ तक चला, हम मान लेते हैं ये दस किलोमीटर चला, ठीक है। ये टोटल इसने डिस्टेंस दस किलोमीटर ट्रैवल कर ली, ठीक है। अब सीधी सी बात है, हम इसको देख रहे थे ऊपर से, हम हेलीकॉप्टर में बैठे हैं, हम ऊपर से देख रहे हैं कि ये इंसान तो पागल था, ये तो यहाँ से यहाँ भी चला जाता तो ये पहुँच जाता, ठीक है, पहुँच जाता नहीं पहुँच जाता, खाली इसको घूमने की क्या ज़रूरत थी, पर ये तो था नीचे, इसको रास्ता पता नहीं था, तो ये यहाँ से घूमते हुए पूरा यहाँ पर पहुँचा, पर हमें तो पता था कि ये यहाँ से यहाँ भी जाता है। तो वही है ये डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में फ़र्क। डिस्टेंस क्या होती है, जितना भी आपने पाथ कवर करा वो हो गई डिस्टेंस, और डिस्प्लेसमेंट क्या होती है कि जहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हो और जहाँ पर आप पहुँचना चाहते हो उसके बीच में कम से कम दूरी कितनी है, ठीक है, वो आपका डिस्प्लेसमेंट कहलाता है, ठीक है। तो मैं डेफिनेशन पे पहुँचने से पहले आपको थोड़े इसके एग्जाम्पल और समझा देता हूँ कि आखिरकार ये है क्या। अभी आप इतना समझ नहीं पाए होगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट की। तो आपने देखा कि मान लीजिए इसको यहाँ से यहाँ पर जाना था, ठीक है, यहाँ पर से यहाँ पर जाना था, ये थी दस किलोमीटर डिस्टेंस, ठीक है, और ये गया ऐसे गया पहले पाँच किलोमीटर, फिर ये ऐसे गया दस किलोमीटर, फिर ये ऐसे पहुंचा तीन किलोमीटर। तो आप बता सकते हैं आप इसमें डिस्टेंस कितनी है? डिस्टेंस तो वही है जो जहाँ से ये गया, ठीक है। याद रखना डिस्टेंस क्या होती है, जहाँ से इसने जितना ट्रैवल करा। तो पाँच प्लस दस प्लस तीन कितना हो गया, अठारह किलोमीटर तो हो गई इसकी डिस्टेंस, ठीक है। पर हमें तो पता था कि ये यहाँ से यहाँ भी तो जा सकता था, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यही तो है, सबसे आसान रास्ता तो मुझे यही दिख रहा है। तो जो सबसे छोटा रास्ता होता है वो ही हमारा डिस्प्लेसमेंट कहलाता है, कि इसको आखिरकार ये यहाँ से यहीं तक तो गया, चाहे इसने चला कितना भी हो, ये तो बेवकूफ़ है, कितना भी चले हमें क्या है, पर इसको जाना तो यहाँ से यहीं तक तो था। तो यहाँ से यहाँ तक तो हमारी डिस्टेंस सिर्फ दस किलोमीटर थी, तो जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो दस किलोमीटर होता है। अब जैसे मान लीजिए कोई कहेगा आपसे रनिंग करके आओ, आप घूम घाम के पचास किलोमीटर रनिंग करके आ गए, पर जहाँ से आप स्टार्ट किया था और जहाँ पर आपने ख़त्म किया वो तो सिर्फ पाँच किलोमीटर डिस्टेंस। तो आपसे पूछा किसी ने आपकी डिस्टेंस कितनी है, वो कहे भाई मैं तो यार पचास किलोमीटर दौड़ के आया हूँ। कहता क्या बात कर रहा है यार, तेरी डिस्प्लेसमेंट तो सिर्फ पाँच किलोमीटर थी, ठीक है। जो उसकी जो जहाँ से उसने स्टार्ट किया और जहाँ पर उसको पहुँचना था वहाँ से सबसे जो छोटा रास्ता था वो सिर्फ पाँच किलोमीटर का था, और जो घूम घाम का आया पचास किलोमीटर वो तो उसकी बेवकूफ़ी थी। तो वही डिस्टेंस जो होती है, जो हम पूरा घूम घाम के आए तो वो तो हमारी डिस्टेंस हो गई, और जो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ होता है वो हमारा होता है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो अब मैं इसमें आपको एक बात और बता दूँ, अगर ऐसा भी हो, मान लीजिए इसने यहाँ से स्टार्ट किया, एक मिनट, हम्म, मान लीजिए इसने यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ पर उसको ख़त्म करना था। अब मान लीजिए वो उसने बेवकूफ़ी नहीं दिखाई, वो सीधे गया और पहुँच गया, ये दस किलोमीटर की डिस्टेंस थी। तो अब बताइए डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस कितना होगा? तो अब तो सीधी सी बात है, उसने कोई बेवकूफ़ी नहीं दिखाई, तो उसकी डिस्टेंस भी दस किलोमीटर होगी और डिस्प्लेसमेंट भी कितना होगा, दस किलोमीटर। इस बार दोनों बराबर होंगे, ठीक है। तो यही बात है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हो सकते हैं, ठीक है। तो आप I hope समझ गए होंगे। अब हम सीधे इसकी डेफिनेशन पे चलते हैं। तो इसकी हम डेफिनेशन देखते हैं। अब हम इसका जो है आप ये चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपनी कॉपी में या नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यही आपसे पेपर में पूछा जाएगा। अभी तो मैंने आपको ऊपर मोटा मोटा आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करे हैं, तो आपका जो वो है आप इसको नोट कर लीजिए और इसको यही सेम टू सेम आपको आप कॉपी में छाप कर जाए, मतलब आप थोड़ा अपने मन से भी लिख सकते हैं, पर पॉइंट्स यही होने चाहिए, ठीक है। तो आइए इन पॉइंट्स को रीड करते हैं हम। एक मिनट, क्या कह रही थी, तो देखते हैं क्या है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। इसके पॉइंट्स रीड करते हैं हम लोग। तो देखते हैं पहला पॉइंट, देखिए इसका पहला पॉइंट क्या है। The complete length of the path travelled by an object to go from one point to another is called distance. देखो वही बात है जो मैंने आपको बताई कि कंप्लीट लेंथ मतलब कंप्लीट डिस्टेंस जो उसने पूरी कवर करी, कहाँ से, जहाँ से उसने शुरू किया था, जहाँ पर एंड किया था, उसमें उसने टोटल पाथ कितना एक्वायर करा, चाहे वो घूम फिर का आया कैसे भी आया, उसका टोटल पाथ गिना जाएगा, ये नहीं कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो यही है जो complete length of the path travelled by an object to go from one point to another is called distance. ठीक है, आप समझ गए होगे इसको। अब है डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या था, जो सबसे छोटी रास्ता होगी, तो वही मैंने इसमें लिखा है the shortest distance between two points. याद रखना डिस्टेंस जो है वो कंप्लीट लेंथ है और डिस्प्लेसमेंट क्या है, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच में, जहाँ से आपने शुरू किया था और जहाँ पर आप एंड करेंगे उसके बीच में जो सबसे छोटी रास्ता होगी वही डिस्प्लेसमेंट कहलाएगी, और जितना भी आप घूम फिर के आए वो डिस्टेंस कहलाएगी। ठीक है, अब वो मैंने आपको बताया था कि स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी का जानना आपका बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आगे आपके बहुत ईज होगी। तो आपको पता है कि डिस्टेंस क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। मैंने आपको पहले बता दिया कि डिस्टेंस जो है स्केलर क्वांटिटी है। इसमें मैं आपसे कोई डायरेक्शन नहीं पूछता हूँ कि आप कहाँ से घूम के आए, किधर क्या करके आए, बस आप कितना चल के आए ये पता होना चाहिए। तो डिस्टेंस क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। इसका मतलब क्या होता है, इसके पास सिर्फ वैल्यू होती है, डायरेक्शन नहीं होता। अब डिस्प्लेसमेंट क्या है, ये तो वेक्टर क्वांटिटी है, मैं समझाता हूँ आपको कैसे है। अब आप मान लीजिए पूरा यहाँ से घूम के आए, पर आपको पहुँचना तो यहाँ से यहीं तक था, मान लीजिए ये ईस्ट था, तो आपसे बोलूँगा नहीं बोलूँगा कि डिस्प्लेसमेंट जो है वो 40 किलोमीटर ईस्ट में है, मतलब 40 किलोमीटर ईस्ट में जो है वो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है फाइनल पॉइंट पहुँचने तक की। ठीक है, ये एक डिस्प्लेसमेंट जो है ये आपको डायरेक्शन भी बताती है कि इसी डायरेक्शन में सबसे छोटी डिस्टेंस है, कहीं इधर उधर भाग जाओगे तो आप पहुंच नहीं पाओगे, आपको लंबा रास्ता तय करना पड़ेगा। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट जो है वो क्या है, वेक्टर क्वांटिटी, मतलब इसके पास क्या मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है। ठीक है, डिस्टेंस क्या होता है, सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू देता है, मतलब डिस्टेंस कभी आपने नेगेटिव में सुना है कि मैं माइनस दस किलोमीटर दौड़ा, ऐसे कैसे हो सकता है, कभी आपने सुना ही नहीं होगा, तो आप खुद ही समझ गए होंगे कि ये सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू देता है। पर जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो आप सोचेंगे आप नेगेटिव वैल्यू कैसे दे देगा यार, खुद सोचो यार वो नेगेटिव वैल्यू कैसे देगा। तो नेगेटिव वैल्यू कैसे देगा वो, मान लीजिए यहाँ से है और यहाँ पर, ठीक है, यहाँ से अगर यहाँ तक वो उल्टा जाता है तो वो जो डिस्प्लेसमेंट जो है वो नेगेटिव वैल्यू दे देता है। मान लीजिए, एक मिनट मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ, यहाँ पर स्पेस नहीं है थोड़ी, चलो मैं इसका आपको याद रखना, इसको मैं अभी आगे आपको बताता हूँ, इसमें अभी थोड़ा पेज आगे होगा तब तो मैं आपको और पॉइंट्स क्लियर करता हूँ कि इसकी नेगेटिव वैल्यू कैसे आती है डिस्प्लेसमेंट की। ठीक है, अब है distance. Distance depend on the length of the path. Distance जो है वो किस पे डिपेंड करती है, लेंथ पे। ठीक है, लेंथ पे तो डिपेंड करती है कि कितनी लेंथ है उसकी, उतने से ही हमें पता चलेगा कि कितनी डिस्टेंस है। ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट क्या है, उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कितनी लेंथ है, कितना घूम के है, उसको तो सिर्फ पता उस पर फ़र्क पड़ता है कि उसका इनिशियल पॉइंट क्या था और फाइनल पॉइंट क्या था। मतलब इनिशियल क्या है, मतलब जहाँ से आपने शुरू किया था, और फाइनल क्या है, कहाँ पर आपने खरा ख़त्म किया था। ठीक है, बस उस पर डिस्प्लेसमेंट जो है डिपेंड करता है। तो I hope आप इस चार्ट्स को पूरा समझ गए होंगे। तो उसको इस, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं इसको साफ़ कर देता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए या फिर इसको नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके, क्योंकि ये लाइव नहीं चल रहा है। तो ठीक है, आपने इसको नोट कर लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ तो मैं आपको बता रहा था कि डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव कैसे होता है, ठीक है। एक मिनट, हम्म, मान लीजिए आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं, आपको पहुँचना है, मान लीजिए कहाँ पहुँचना है आपको, यहाँ पहुँचना है, मान लीजिए आपको यहाँ पहुँचना है, ठीक है। तो आप यहाँ से गए, ठीक है, वापस यहाँ पर आए, फिर वापस इसी पोजीशन पे आ गए, ठीक है। तो ये जो आपका इतना पार्ट जो हो जाएगा ये नेगेटिव में हो जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ से यहाँ पहुँचा था, आप यहाँ से यहाँ गए तो आप, और मान आपको मैं बताता हूँ, चलो मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो कैसे होता है, एक मिनट, हाँ इसको रफ कर देते हैं हम। अब मैं आपको ले लेता हूँ यहाँ से तीन पॉइंट, ठीक है, इससे आपको आसानी समझ में आ जाएगा। हम्म, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, ठीक है। मान लीजिए इसने यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है, यहाँ से इसने स्टार्ट कर दिया, ठीक है। मान लीजिए ये थी डिस्टेंस आपकी फाइव किलोमीटर, ध्यान से समझना, ठीक है इसको। ये थी, ये भी डिस्टेंस थी फाइव किलोमीटर, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई, टेन किलोमीटर। मान लीजिए ये आपके किसी फ्रेंड का घर है, ये मान लीजिए राम का घर है और ये मान लीजिए राजेश का घर है, ठीक है। और आपका नाम क्या है, आपका नाम है लल्लू, ठीक है, आपका नाम लल्लू रख देते हैं। तो ठीक है, आप लल्लू थे, आप राम के घर गए, ठीक है, आप राम के घर गए तो आपकी डिस्टेंस कितनी हुई, फाइव किलोमीटर, और डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई, फाइव किलोमीटर, ठीक है, क्योंकि आपने कुछ उल्टा सीधा रास्ता नहीं अपनाया, जहाँ जाना था वहीं गए, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट जो है डिस्टेंस के इक्वल हो गई। फिर आप गए राजेश के घर, ठीक है, फिर राजेश के घर गए दोनों मिलके, फिर राजेश ने कहा यार मैं तो राम के घर अपना कुछ सामान भूल आया हूँ, तो तुम फिर जब वापस राम के घर जाओगे तो आप माइनस में गए नहीं गए, तो यहाँ पर आपका माइनस फाइव किलोमीटर हो जाएगा, हो जाएगा नहीं। जैसे आपने मान लो दस किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करी थी, फिर आप वापस जब लौटोगे तो वहीं पर जो आपका डिस्प्लेसमेंट है नेगेटिव हो जाएगा। अब मान लीजिए आप फिर राम के घर पे गए, फिर राम ने भी कहा यार मेरे, मैं लल्लू के घर को छोड़ आया हूँ, फिर आप वापस चले गए, तो आप जहाँ पर थे और वहीं पर ही वापस आ गए, तो क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस, डिस्टेंस तो ज़ीरो नहीं हुई, ठीक है, क्योंकि आप चल तो रहे हो ना, डिस्टेंस कैसे ज़ीरो हो जाएगी, और डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि आप जहाँ से आपने स्टार्ट किया था वहीं पर ही ख़त्म हो गए। तो मैं आपको एक और इसको अच्छे से समझाता हूँ, आपको अभी मतलब समझ नहीं पा रहे हो, ठीक है। मान लीजिए आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं, एक मिनट, मान लीजिए आप इस यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आपको ख़त्म करना है दस किलोमीटर की डिस्टेंस। अब इसको ध्यान से समझना, आपको एक बार और समझा रहा हूँ। आप यहाँ से यहाँ गए दस किलोमीटर, ठीक है, तो आपकी डिस्टेंस कितनी हो गई, दस किलोमीटर, ठीक है, आपकी डिस्टेंस कितनी हो गई, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, डिस्टेंस जो हो गई मैं दस किलोमीटर हो गई, ठीक है। आप दस किलोमीटर चल गए ना, आपने कुछ इसमें चीटिंग थोड़ी करी, आप दस किलोमीटर चढ़े हो तो चले हो, आप चल दिए। अब आप कहा यार मैं वापस घर जा रहा हूँ, ठीक है, फिर आप घर वापस आ गए, दस किलोमीटर आपको घर वापस आने में लगेगा, क्योंकि आप कहीं जा रहे हो दस किलोमीटर दूर तो वापस आने में तो दस किलोमीटर लगेगा, तो आपकी डिस्टेंस कितनी हो गई दस, ठीक है। तो दस दस बीस किलोमीटर, आप बीस किलोमीटर चल लिए नहीं चल लिए, मान लीजिए आपके फ्रेंड का घर दस किलोमीटर दूर है, ठीक है, दस किलोमीटर दूर था, आप चाहे उसके उसके घर गए फिर वापस आए, तो आप टोटल कितने किलोमीटर चले, बीस किलोमीटर चले नहीं चले, दस किलोमीटर जाने का और दस किलोमीटर आने का। अब बात आती है डिस्प्लेसमेंट की, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या कहा था, जब डिस्प्लेसमेंट जब वापस लौटो तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाती है, नेगेटिव हो जाती है। मान लीजिए पहले डिस्प्लेसमेंट दस थी जब वो उसके घर गया, वापस आया तो नेगेटिव हो गई, तो माइनस दस हो गई, तो दस माइनस दस जीरो, ठीक है। और ये कैसे और जीरो आ रही है, मान लीजिए आप जहाँ से गए और वापस उसी जगह पे आ गए, तो आपने कोई पोजीशन में चेंज करा, आप जहाँ थे वहीं पर तो आ गए वापस बाद में, तो डिस्प्लेसमेंट जो है इस केस में ज़ीरो हो जाती है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट को मैंने क्या कहा था, किस चीज़ से फ़र्क पड़ता है, शुरुआत से और अंत से। शुरुआत में वो मान लीजिए यहाँ पर थी और बाद में भी वो यहीं पर थी, तो डिस्प्लेसमेंट तो भाई ज़ीरो हुआ, चाहे तुम कितना भी चले हो। डिस्टेंस हमेशा देखना, डिस्टेंस कभी भी ज़ीरो नहीं होती है, और जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। तो इस बात को आप नोट कर लें एक बार, ठीक है। जो डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस जो है वो कभी भी ज़ीरो नहीं होती, ठीक है, नेवर बी ज़ीरो और नेगेटिव, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। जो डिस्टेंस जो है वो कभी भी ज़ीरो नहीं होती और नेगेटिव नहीं होती, ठीक है। और जो डिस्प्लेसमेंट है, इसको नोट कर लेना, मैं अलग से लिख रहा हूँ। और जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है, ठीक है। तो ये बहुत ही मेन पॉइंट है, इसको नोट कर लेना। जो टीचर आपसे कभी पूछ भी सकती है, या आप कभी अपने टीचर से पूछ लेना कि डिस्टेंस कभी मैम ज़ीरो भी नहीं हो सकती और नेगेटिव भी नहीं हो सकती, और जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है, ठीक है। तो I hope आप इस डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को समझ गए। अगर नहीं समझ में आ रहा है आपको तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा, क्योंकि ये काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम आती है इस चीज़ को समझने में। तो अभी तो मुझे आगे और पढ़ाना है, तो इसलिए मैं थोड़ा आगे बढ़ जाऊँगा। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं। अब आता है यूनिफॉर्म motion और नॉन यूनिफॉर्म motion, ठीक है। तो पहले हम यूनिफॉर्म motion पढ़ते हैं कि यूनिफॉर्म motion होता क्या है। तो सबसे पहले तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि आपको पेपर में यही लिख के आना है, ठीक है। और यही आपको ग्राफ बनाने के लिए आएगा, तो आपको यही ग्राफ भी बनाना है, जो आपको ये फोटो जैसा दिख रहा है। देखिए यहाँ पर मैंने नोट डाउन का जीएफ भी डाल रखा है, जहाँ जहाँ पर मैंने ऐसे नोट डाउन का जीआईएफ डाल रखा है वहाँ वहाँ पर आप नोट कर लीजिए बिना कुछ कहे, ठीक है। इसका पॉज कीजिए वीडियो को और नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक तो आपके पेपर में ये ग्राफ बनाने को आएगा, मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या पेपर में आता है, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि पेपर में पूछा क्या जाता है, ठीक है। आपको ये नॉलेज बहुत होना जरूरी है, आपको ये ग्राफ बनाना आ सकता है, ये डेफिनेशन लिखने के लिए आ सकती है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, तभी मैं आपको उसको आगे समझाता हूँ, ठीक है।
अब है क्या, when a body travel equal distance in equal interval of time then motion is said to be uniform motion, ठीक है। अब यूनिफॉर्म motion क्या है, जब जो बॉडी है वो इक्वल डिस्टेंस कवर करती है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, then the motion is said to be uniform motion. अब कहेंगे यार आप सर को समझ में तो आ नहीं रहा, तो बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा होगा जब तक आपको एग्जाम्पल्स नहीं मिलेंगे आपको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। बस ये तो मैंने आपको नोट डाउन करने के लिए बताया था। अब पहले हम इसके एग्जाम्पल्स चलते हैं, फिर वापस डेफिनेशन पे आएंगे। तो आप देखेंगे यार ये कार दिख रही है आपको, ठीक है, दिख रही है नहीं दिख रही है, दिख रही होगी। तो आप देखेंगे ये कार जो है दो सेकंड में ज़ीरो से ए पे आई, ठीक है। तो उसने कितनी चार मीटर की डिस्टेंस कवर करी, फिर दो सेकंड बाद आठ की कर ली, फिर दो सेकंड बाद बारह कवर कर ली, और फिर दो सेकंड बाद सोलह, ठीक है। तो आप देखेंगे हर दो सेकंड में कितने का डिफरेंस आ रहा है, चार का, ठीक है। चार और चार का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। आठ और बारह में कितने का डिफरेंस है, चार का। बारह और सोलह में कितने, चार का डिफरेंस। तो यूनिफॉर्म motion यही होता है। यूनिफॉर्म मतलब अब एकदम यूनिफॉर्म मतलब जैसे आपके स्कूल की यूनिफॉर्म नहीं होती है, वैसे उसी से रिलेटेड वर्ड है कि आप एकदम मैनर्ड वे में, ठीक है, जो है ये कार जो है एकदम सही तरीके से चल रही है, ये नहीं कभी स्पीड बढ़ा दी कभी घटा दी, वो अपने हर एक इक्वल इंटरवल टाइम मतलब हर दो सेकंड में चार चार किलोमीटर स्पीड मतलब चार चार किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर दिया, ठीक है। तो वही इसने आठ सेकंड में सोलह मीटर जो है कवर कर लिया, ठीक है। मतलब हर दो सेकंड में वो चार मीटर चल रही है, हर दो सेकंड में चार, मतलब वो एकदम सेफ ड्राइवर, वो एकदम कार सही तरीके से चला रहा है, वो ना बढ़ा रहा है स्पीड ना घटा रहा है, ठीक है। एकदम यूनिफॉर्म motion चल रहा है, मतलब एकदम मैनर्ड वे में चला रहा है वो कार को, हर दो सेकंड में चार चार किलोमीटर वो कवर कर रहा है। तो यही यूनिफॉर्म motion कहलाता है, ठीक है। अब मैं इसकी डेफिनेशन पे जाता हूँ, आपको अब आपको एकदम डेफिनेशन क्लियर हो जाएगी। वही क्या मैंने आपसे बोला था, when a body travel equal distance, ठीक है, equal distance in equal interval of time, मतलब हर दो सेकंड में वो चार ही तो चल रही है, तो इक्वल डिस्टेंस हो गई इक्वल इंटरवल टाइम में, ठीक है। हर दो सेकंड में वो चार किलोमीटर चल रही है, हाँ, अगले फिर दो में फिर चार, फिर अगले दो में फिर चार, ठीक है। Equal interval of time, then the motion is said to be uniform motion, ठीक है। Equal distance in equal interval of time, बस इतना याद रखिए कि वो हर एक इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, ठीक है। तो I hope आप इसको समझ गए होंगे। अब देखते हैं हम नॉन यूनिफॉर्म motion, ठीक है। अब नॉन यूनिफॉर्म motion क्या होता है, when a body travel unequal distance, समझ गए होगे यार, उल्टा ही होता है हमेशा ऐसे नॉन यूनिफॉर्म, जैसे आपने पढ़ा होगा living things non living things, तो उसका उल्टा ही तो होता है। तो बस नॉन यूनिफॉर्म motion क्या हो गया, उसका उल्टा, when body travel unequal distance in equal interval of time, but time तो इक्वल ही रहेगा पर डिस्टेंस उसकी कभी बढ़ा देगा कभी घटा देगा। तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, आप देखेंगे इसका ग्राफ ऐसा है, थोड़ा कर्व्ड होता है और उसका स्ट्रेट लाइन होता है, ठीक है।
हम्म, तो आप इस डेफिनेशन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको नोट डाउन कर लीजिए। तो मैं आपको इसका भी एक एग्जांपल दे देता हूँ। आप देखेंगे आज देखो ये दो सेकंड में पहले तो एक किलोमीटर चली, ठीक है, एक मिनट, हम्म, पहले जो दो सेकंड में है ये एक किलोमीटर चली, ठीक, मतलब एक मीटर चली। फिर अगले दो सेकंड में कितना नौ चल गई, फिर अगले दो सेकंड में कितना चल गई, ये पंद्रह चल गई। तो देख रहे हैं आप कितना इसकी डिस्टेंस में कितना फ़र्क आ रहा है, स्पीड बढ़ाती जा रही है अपनी। पहले एक चल रही थी, फिर नौ मीटर चल रही, फिर पंद्रह मीटर चल रही है। तो ये जो इसका ड्राइवर जो है वो पागल हो चुका है, वो कभी गाड़ी तेज़ कर रहा है कभी हल्की, इसमें तो हल्की नहीं कर रहा है, वो तेज़ ही कर रहा है। पहले उसने एक मीटर कवर करी, फिर नौ करी, फिर पंद्रह करी, ठीक है। तो ये जो है नॉन यूनिफॉर्म motion हो जाएगा कि हर एक, हर दो सेकंड बाद उसकी स्पीड बढ़ती ही जा रही है, एक बराबर डिस्टेंस, डिस्टेंस कवर नहीं कर रहा है ये टाइम में, ठीक है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। तो इसका क्या है, इसकी डेफिनेशन में एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ, आप और समझ जाएंगे, क्लियर हो जाएगी। When a body travel unequal distance, ठीक है, डिस्टेंस का भी इक्वल थोड़ी है, एक नौ पंद्रह ऐसे चला रहा है वो, और टाइम का टाइम तो सेम ही रहेगा, दो दो सेकंड दो दो सेकंड, पर वो हर दो सेकंड में डिस्टेंस बिगाड़ दे रहा है, ठीक है, अनइक्वल कर दे रहा है वो। पहले एक थी, फिर नौ थी, फिर पंद्रह थी, ठीक है। तो वही हमारा नॉन यूनिफॉर्म motion कहलाता है। तो आप इसका ग्राफ देख के आप इसका जो ग्राफ है वो ऐसा कर्व्ड बनता है, ठीक है। तो ग्राफ की वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा कि इसमें मैं आपको ग्राफ समझाऊंगा डिटेल में। अभी के लिए आप इतना देख लिए कि जो यूनिफॉर्म motion का जो ग्राफ होता है वो स्ट्रेट लाइन का होता है, और जो नॉन यूनिफॉर्म का होता है वो कर्व्ड होता है। तो एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट। हम्म, तो ये जो है ग्राफ ये हो जाएगा यूनिफॉर्म motion का, मैं एकदम सीधी लाइन खींच देता हूँ। और जो नॉन यूनिफॉर्म का होता है वो ऐसे कर्व्ड होता है, ठीक है। ये यूनिफॉर्म का हो गया और ये नॉन यूनिफॉर्म का हो गया, ठीक है। तो इनके जो दो ग्राफ हैं ये आपसे पेपर में पूछे जाते हैं, तो आपको बस वहाँ पर जाके यही बना के आ जाना है, ठीक है। एक जो स्ट्रेट लाइन और जो नॉन यूनिफॉर्म का है वो कर्व्ड होता है, ठीक है। तो अब आपके लिए एक सवाल है एनसीईआरटी का, इसको आप खुद कर लेंगे, मैं आपको कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप देखिए इसको, सवाल को पढ़िए। An athlete complete one round of a circular track of diameter 200 metre in 40 second, what will be the distance covered and the displacement at the end of 2 minutes 20 second. तो यार अब टाइम तो काफ़ी हो चुका है, तो ये सवाल जो है मैं आपको होमवर्क के लिए दे देता हूँ। ये नहीं कि मैं आपको कल कराऊंगा नहीं, मैं अगली वीडियो में इसको पक्का सॉल्व कराऊंगा, क्योंकि आप अभी इसको नहीं कर पाएंगे, पर कुछ हमारे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे होते हैं जो इसको सॉल्व कर लेंगे, तो वो हमें इसका आंसर कमेंट में करके ज़रूर बताएं, ठीक है। इसको सॉल्व करें और हमें कमेंट में इसका आंसर पक्का बताएं। अगर आपको कोई डाउट है तो वो भी बताएं हमको, और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी हमें कमेंट में बताएं, ठीक है। और जब तक आप बताएंगे नहीं तब तक हम अपनी वीडियो में और सुधार नहीं ला पाएंगे। तो आप हमें ज़रूर बताना कि आपको ये कैसा लगा, जो आपको ये जो नोट्स मिले ये काफ़ी अच्छे थे या एवरेज थे, जो भी आप अपना रिव्यू आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि नाइन्थ क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आप हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहिए, जो जो लेक्चर हम अपलोड करते जाते हैं उसको पढ़िए, कॉपी में नोट डाउन करिए, उसको रिवाइज कीजिए, तो आप नाइन्थ में अच्छा खासा स्कोर कर लेंगे, क्योंकि नाइन्थ जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ यही आपके करियर में डिसाइड करेंगे कि आप करियर में क्या बनेंगे, ठीक है। तो I hope आपको मज़ा आया होगा। तो मैं आपसे अब अलविदा लेता हूँ। Thanks for watching. और क्या कह सकते हैं, चलो बाय बाय, अगले सेशन में मिलते हैं आपसे। धन्यवाद।